इस बार देश का सबसे बड़ा रावण का पुतला पंचकुला में बनाया गया है। मेरे पीछे आप तस्वीरें देख रहे होंगे, ये पंचकुला के शालीमार ग्राउंड की है जहां पर इस रावण को खड़ा किया गया है। आपको बताएं कि इस रावण की लंबाई 171 फुट की है और इसको यहाँ पर लगाया गया है। आगे कितना इसमें खर्चा आया है, क्यों इतना बड़ा रावण जो है यहाँ पर बनाया गया है, यहाँ पर जिन्होंने इसका आयोजन किया है दशहरे के पर्व का, उनसे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ श्री माता मनसा देवी चैरिटेबल ट्रस्ट से कुछ नुमाइंदे यहाँ पर मौजूद हैं, जनरल सकत्तर हैं संदीप गुप्ता, उनसे जान लेते हैं। सर, रावण के बारे में जानना चाहेंगे, देश का सबसे बड़ा रावण जो है इस बार पंचकुला में तैयार किया गया है, इसके पीछे की मंशा क्या है?
इसके पीछे जय माता दी जी। श्री माता मनसा देवी चैरिटेबल ट्रस्ट एवं मद्दा में ड्रामेटिक क्लब इस दशहरे का आयोजन हर वर्ष तरतालीसवां दशहरा महोत्सव मना रहे हैं हम। हर वर्ष हम इस दशहरा महोत्सव को मनाते हैं। पहले ये यही से ऐसा ही रावण हमने 2018 में भी देश का सबसे बड़ा रावण इस पंचकूला में बनाया था और इसके बाद कोविड की वजह से हमने इसको बड़े पर्व को नहीं किया था। अब 2023 में हमने फिर इस रावण को यहाँ पर बनाया है। इसके पीछे कोई मंशा नहीं, इसके पीछे एक ही मंशा है कि अधर्म के ऊपर धर्म की जीत का ये प्रतीक है। तो हम इस प्रतीक को ये चाहते हैं कि बड़े से बड़ा पता लगे और इसको, और इसके अलावा कोई हमारी ऐसी मंशा नहीं। हमारी मंशा है कि लोग इसको एंजॉय करें ज़्यादा से ज़्यादा।
बिल्कुल, और खासियत क्या है रावण की, कितना इसमें जो है बजट लगाया गया है, पटाखे वगैरह जो इसकी सजावट की गई है उसमें क्या कुछ खास है?
इसके ऊपर 18 से 20 लाख रुपए का खर्चा आया खाली रावण रावण को बनाने के ऊपर। इसके अंदर आतिशबाजी बहुत ही है, बढ़िया लगाई गई है और इको फ्रेंडली लगाई गई है। ये सारा का सारा एक रिमोट कंट्रोल से इसको चलाया जाएगा। और इसके अलावा आतिशबाजी दशहरे के पर्व में जो रावण जल दहन से पहले जलाई जाएगी वो भी बड़ी आकर्षित देखने वाली होगी। और इसके लिए एक हमारा इसके इसके इसी के विषय पर हमने 22, 23, 24 को एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का कार्यक्रम का भी आयोजन किया है, जिसमें 22 तारीख को हमारे 6 से 9 बजे तक सांस्कृतिक कार्यक्रम है, जिसमें हमारे 22 तारीख को इंदर चहल जी आ रहे हैं और उसके मुख्य अतिथि साथ में ओपी ओम प्रकाश धनखड़ जो प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी के हैं हमारे। और 23 तारीख को फेमस पंजाबी सिंगर करमजीत अनमोल जी अपनी प्रस्तुति देंगे जो 6 से 9। उसके अंदर हमारे आरएसएस के प्रचारक माननीय पवन जिंदल जी एवं कंवरपाल गुर्जर जी मंत्री, कैबिनेट मंत्री हरियाणा सरकार, वो आएंगे। और 24 तारीख को इस कार्यक्रम की अंदर जो प्रोग्राम होगा सांस्कृतिक कार्यक्रम दशहरे के उपलक्ष्य में, इसमें हमारे कन्हैया मित्तल जी एवं कन्हैया मित्तल जी वैसे हमारे गेस्ट हैं, पर हमारी निवेदन पर वो उन्होंने कहा कि मैं दो चार भजन भी गाऊंगा। और ताऊ तेजपाल जी जो करनाल से आ रहे हैं। और इसके अलावा हमने अपना सिक्योरिटी को देखते हुए 200 के करीब बाउंसर और 200 के करीब हमने अपने माता मनसा देवी श्री माता दुर्गा सेवती सेवा समिति के वॉलंटियर्स को भी लगाया गया है।
कितने लोगों का आप मानते हैं कि यहाँ पर इकट्ठ होगा, कितने लोग पहुँच सकते हैं इस मैदान में?
हमारे हमारा जो अनुमान है संस्था का कि हमारे हमारा जो अनुमान है कि 3 से 4 लाख आदमी इस पर्व पर पहुंचेंगे, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि 2018 के अंदर भी इतने ही लोग यहाँ पर आए थे, उससे ज़्यादा लोगों के आने की हमें अपेक्षा है।
आखिरी सवाल मैं आपसे लूँगी, कितने कारीगर इसमें लगे हैं, कितना समय इस रावण को बनाने में लगा है?
इस विषय पर इसके अंदर कम से कम हमारा तीन से चार महीने का समय लगा है और इसको पच्चीस से तीस कारीगर जिन्होंने रात दिन इसको लगकर इस रावण का बनाया है। और ये हमारे तजिंदर चौहान जी हैं, स्पेशल जो इनकी कारीगरी है, जिन्होंने इस रावण, उनका जुनून है इस रावण को लेकर कि भी वो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी हैं कि उनका एक जुनून है कि मैं देश का सबसे बड़ा रावण बनाऊँ। धन्यवाद जी।
तो जानकारी आपने सुनी इस रावण को लेकर के। दूसरी तस्वीरें आपको दिखाएंगे। देखिए कितने लोग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और ख़ास तौर पर ये रावण के साथ सेल्फी खिंचवाने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। पहले जो प्रोग्राम है आप देखिए कि तीन दिन का यहाँ पर रहने वाला है, पर लोग ख़ास तौर पर यहाँ पर अपने बच्चों को लेकर पहुँचे हैं, खुद पहुँचे हैं। और आप देखिए कि किस तरह से यहाँ पर फोटो सेशन हो रहा है, सेल्फियाँ करवाई जा रही हैं और एक आकर्षण का केंद्र जो है वो बना हुआ है। इस बार जो रावण है, छोटे-छोटे बच्चे पेरेंट्स लेकर यहाँ पर पहुँच रहे हैं और बातचीत करने की भी ज़रूर कोशिश करेंगे इनसे और जान लेते हैं कि क्यों इतना खास लग रहा है रावण, खास तौर पर पहुँचे हैं बच्चों को दिखाने के लिए।
यस यस यस, हाँ जी। आज ये सबसे बड़ा रावण बना है पूरे देश में, तो मैंने कहा दिखाना ज़रूर चाहिए बच्चे को, है ना।
बिल्कुल, अपना बचपन भी याद आ रहा है।
हाँ एग्जैक्टली, वही सोच रहे थे कि हम तो जाते हैं स्पेशली देखने के लिए, बट आजकल भीड़ बहुत होती है तो फिर एक दिन पहले एडवांस आ गए देखने के लिए।
ठीक है, तो एडवांस पहुंचे हुए हैं, देखो बच्चे भी इंजॉय कर रहे हैं।
हाँ।
कैसा लगा रावण आपको?
अच्छा।
तो पहले टीवी पे देखते थे
हाँ जी।
और इस बार देखने आएंगे?
जय श्री राम।
तो बच्चों में भी पूरा क्रेज आप देख रहे हैं। एक और मदर है यहाँ पर, खास तौर पर देखे, मैंने आपको पहले भी बताया कि बच्चों के लिए आए हुए थे। रावण कैसा लगा आपको?
अच्छा।
जानते हैं रावण कौन है?
यस।
कौन है रावण, कैसे क्यों जलाया जाता है?
क्योंकि वो गंदा होता है।
बैड होता है। कैसे करते हैं जय श्री राम करके दिखाओ।
जय श्री राम।
यहाँ करके उधर बाइक पे।
जय श्री राम।
तो बच्चों को धीरे धीरे सिखाया जा रहा है। मैम किस तरह से देखते हैं यहाँ पर सबसे बड़ा पंचकुला में रावण जो है इस बार तैयार किया गया है और आप भी बच्चों को दिखाने के लिए पहुंचे हैं।
बहुत अच्छा है, मुझे तो कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो जो इन्होंने कलर पिक किए हैं that is very good. अब मेरा बच्चा बहुत खुश है और क्या, this is very nice initiative, very good.
बच्चों को दिखाने के लिए खास तौर पर माता पिता यहाँ पर पहुँचे हैं। आप देखिए कि जहाँ पर भी आप देखेंगे लोग आपको सेल्फियाँ लेते हुए दिखाई देंगे। दूर दूर से लोग जो हैं यहाँ पर आ रहे हैं और ख़ास तौर पर यही देखने के लिए यहाँ पर आए हैं कि रावण इस बार जो है सबसे बड़ा रावण पंचकुला में बनाया गया है। आप भी रावण देखने पहुँचे?
जी मैडम जी।
जी, तो कैसा लगा आपको रावण इस बार पंचकुला में सबसे बड़ा रावण जो है देश का बनाया गया?
हाँ जी, ये एक सौ पचहत्तर फुट का है, राणा तेजिंदर सिंह चौहान बनाते हैं और ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है। पंचकुला में ये तीन साल पहले या दो साल पहले भी 225 फुट का बनाया था, उन्होंने ही बनाया था। ये बहुत, यानी कि बहुत गर्व की बात होती है हमारे लिए कि पंचकुला में ये हो रहा है ये।
तो गर्व की बात बताई जा रही है क्योंकि पंचकुला में हैं बच्चे, स्कूल से भी I think अभी छुट्टी हुई होगी और लेके आए हैं। सर कैसे देखते हैं बच्चे जो है इस बार रावण देखने के लिए पहुंचे हो?
बहुत अच्छा देखते हैं जी।
यही सोच बच्चा बोला कि मैं रावण देख के आता हूँ, बहुत बड़ा रावण बनाया गया है। हमने कहा चलो हमने कहा दिखा के लाते हैं। आज स्कूलों में रामलीला भी दिखाई गई, वो भी बहुत अच्छी जानकारी इनको मिली, अच्छा लगा बोले रामलीला देख करके। बस ये।
तो आपको कैसा लगा रावण?
अच्छा।
तो इसको जला दिया जाएगा फिर अच्छा लगेगा?
हाँ।
तो बच्चे हैं, बचपना है इनमें ज़रूर, पर आप ये देखिए कि अपनी पुरानी संस्कृति से जोड़े रखने के लिए भी पेरेंट्स यहाँ पर पहुँच रहे हैं, अपना बचपन खुद भी याद कर रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर पंचकुला में जो इस बार इतना बड़ा रावण 171 फुट का बनाया गया है, पूरे देश में ये जो रावण है इतना बड़ा रहने वाला है, पंचकुला का ही रहेगा। और 3 दिवसीय प्रोग्राम यहाँ पर चलेंगे और 24 तारीख को जब दशहरा है तब रावण दहन किया जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट बलजीत के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए पंचकुला से हरसिमरत।